Hello commandos, welcome to Biomentors classes online. और हम लोग आज से डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक को ख़त्म करने के बाद एक नए यूनिट पर काम करेंगे, and that is coordination chemistry. और coordination chemistry भी बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है, एटलीस्ट दो से तीन क्वेश्चन इससे कवर होने चाहिए, तो बहुत ही सिंसियरिटी से पढ़ना है। कहाँ कहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसके बारे में बात करेंगे और कहाँ पे क्या चीज़ें सीखना है उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो coordination chemistry को ये ध्यान रखना है कि दो से तीन क्वेश्चन कवर करेगा coordination chemistry, तो इस यूनिट को भी हमको बहुत अच्छे से करना है। इसके बाद इनऑर्गेनिक में हमारा एक यूनिट और बचेगा, वो है मेटलर्जी एंड मेटलर्जिकल ऑपरेशंस। उसमें कुछ मेटल्स जैसे कॉपर है, सिल्वर है, गोल्ड है या जिंक है, इनके बारे में भी हम लोग मेटलर्जी में बात करेंगे। डी ब्लॉक में हम लोगों ने इसके बारे में बात नहीं किया, तो इसका मतलब है कि उनके बारे में हम लोग मेटलर्जी और मेटलर्जिकल ऑपरेशन में बात करेंगे, ठीक है। तो coordination chemistry को स्टार्ट करेंगे हम लोग। तो पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है उसके बारे में बात कर लेते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उसको मैं पहले ही ले लेता हूं, क्योंकि कई बार क्या होता है क्वेश्चन एकदम सरफेस से आ जाता है, तो वो चीज़ आपको बहुत हेल्प करेगी। उसके बाद फिर कैसे आगे पढ़ना है उसके बारे में वन बाय वन हम लोग उस पर काम करते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं coordination chemistry के बारे में। तो नया यूनिट हमारा coordination chemistry, coordination chemistry उपसहसंयोजी यौगिकों का रसायन कहेंगे इसको, coordination chemistry को उपसहसंयोजी यौगिकों का रसायन मतलब ट्रांजिशनल मेटल्स जो है वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हैं जिसमें लिगेंड पार्टिसिपेट करता है। अभी आपको लिगेंड के बारे में पूरी जानकारी है तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है लिगेंड कॉम्प्लेक्सेस में, कॉम्प्लेक्स के अंदर लिगेंड सेंट्रल मेटल एटम या आयन के साथ कॉम्प्लेक्स बनाता है। तो इस chemistry की ब्रांच में हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड या कोऑर्डिनेट कंपाउंड को स्टडी करते हैं। क्या होते हैं कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स? वो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड जिसमें लिगेंड और सेंट्रल मेटल एटम या आयन के बीच कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बनते हैं, उनको उसको हम कहते हैं coordination chemistry, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर। फर्स्ट ऑफ ऑल कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करते हैं। नंबर वन, पहला पॉइंट, तो ferriferrocyanide Fe4 F E C N whole six whole thrice, ferri ferrocyanide. क्या नाम है इस कंपाउंड का? Ferri ferrocyanide, ferri ferrocyanide, ferri ferrocyanide. और क्या कहते हैं इसको? प्रशियन ब्लू कहते हैं, प्रशियन ब्लू और Turnbull's blue, Turnbull's blue. तो फेरी फेरोसाइनाइड, प्रशियन ब्लू और Turnbull's blue was first discovered complex compound, was first discovered complex compound, first discovered, discovered complex compound. तो प्रशियन ब्लू या टर्नबुल्स ब्लू जो है वो फर्स्ट डिस्कवर्ड कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, ये ध्यान रखेंगे। This was accidentally made by a Berlin colour maker, जो कि गलती से एक बर्लिन कलर मेकर से बन गया था। वो कुछ एनिमल वेस्ट को लोहे के बर्तन में, लोहे के कढ़ाई में उबाल रहा था, तो वो उसका जो ऊपर का सब कलर था वो एकदम से ब्लू हो गया, तो वो डर गया बेचारा, उसको लगा ये क्या हो गया। तो that was the first complex compound, F E four F E C N whole six whole thrice, ferri ferrocyanide, Prussian blue और Turnbull's blue was the first discovered complex compound. ये पहला डिस्कवर्ड कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, बस केवल ये ध्यान रखना है। बर्लिन कलर मेकर ने इसको बनाया था, गलती से बन गया था ऐसा कह सकते हैं। और K four F E C N whole six, K four F E C N whole six, potassium ferrocyanide, potassium ferrocyanide, K four F E C N whole six, potassium ferrocyanide. तो potassium ferrocyanide was the first lab prepared complex compound, was the first lab prepared complex compound, lab prepared complex compound. Potassium ferrocyanide was the first lab prepared complex compound, complex compound. Okay, तो दूसरी बात ये ध्यान रखना है, potassium ferrocyanide K four F E C N whole six was the first lab prepared complex compound. तो potassium ferrocyanide first lab prepared है, और फेरी फेरोसाइनाइड जिसको हमने टर्नबुल्स ब्लू या प्रशियन ब्लू कहा, that was the first डिस्कवर्ड कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, सबसे पहले जो कंपाउंड डिस्कवर हुआ वो था फेरी फेरोसाइनाइड, और सबसे पहले लैब में बना हुआ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहेंगे तो आंसर हो जाएगा K four F E C N whole six. This compound is known as potassium ferrocyanide, और potassium ferrocyanide is the first lab prepared complex compound, मतलब प्रयोगशाला में सबसे पहले बनाया गया कॉम्प्लेक्स कंपाउंड था ये। ठीक है, उसके बाद अगले पॉइंट पे बात करते हैं। तो next point is haemoglobin. Haemoglobin is the complex of, is the complex of iron. Haemoglobin is the complex of iron. Haemoglobin क्या है? आयरन का कॉम्प्लेक्स है। Haemoglobin is the complex of iron. अब आप देखिए एनिमल में सभी एनिमल के अंदर कंपलसरी हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होगा आरबीसी के अंदर, जो कि ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी, ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करता है। मतलब विदाउट हीमोग्लोबिन एनिमल का लाइफ पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो haemoglobin is the complex of iron, मतलब आपके लाइफ का जो फॉर्मेशन है वो बहुत कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लिकेटेड है, तो उसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश नहीं करना है, उस कॉम्प्लिकेशन का आनंद लेना है। ठीक है, ये बात ध्यान रखनी है कि वो कभी सिंप्लीफाई नहीं होगी क्योंकि उसका फॉर्मेशन ही कॉम्प्लेक्स है, तो जो कॉम्प्लेक्स से फॉर्म है वो सिंप्लीफाई नहीं होगा, उस कॉम्प्लेक्सिटी का ही हमें एंजॉय करना है। तो ये बात ध्यान रखेंगे, haemoglobin is the complex of iron in which, in which oxidation number of iron, in which oxidation number of iron, oxidation number of iron, जिसमें आयरन का oxidation number, in which oxidation number of iron, in which oxidation number of iron, oxidation number of iron is plus two, जिसमें आयरन का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू होता है। In which oxidation number of iron is plus two, मतलब आयरन किस फॉर्म वाला रहेगा? फेरस के फॉर्म वाला आयरन रहता है। It is in form of ferrous. ठीक है, तो फेरस के फॉर्म वाला आयरन रहेगा और ये चारों तरफ से सराउंडेड रहता है। It forms, it forms, it forms porphyrin ring, it forms porphyrin ring.
पोरफायरिन रिंग के फॉर्म में रहता है और पोरफायरिन रिंग के फॉर्म में रहता है, इसका मतलब ये मैग्नेट से अट्रैक्ट नहीं होगा, बाहर से मैग्नेट लगा करके आप इसको अट्रैक्ट नहीं कर सकते हो। तो it is in form of porphyrin ring. एक और बात ध्यान रख लेंगे, in one molecule of haemoglobin, one molecule of haemoglobin, molecule of haemoglobin, four iron atoms are present, four iron atoms are present, four iron atoms are present. और हीमोग्लोबिन के एक मॉलिक्यूल में आयरन के चार एटम रहते हैं। ऐसा हम लोगों ने कैलकुलेशन में भी निकाला, जब मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाया था तो वहां पे क्वेश्चन आया था ना। तो ये डायरेक्टली भी ध्यान रखेंगे क्योंकि बायोलॉजी में जब क्वेश्चन आएगा तो वो डायरेक्टली आएगा, it is not based on calculation, database तो रहेगा नहीं वो, है ना। तो haemoglobin is the complex of iron और सभी एनिमल लाइफ के लिए, सभी एनिमल्स की लाइफ हीमोग्लोबिन पर बेस होती है क्योंकि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करता है, ठीक है। और मैंने आपको एक बात और बताया था कि अगर कोई पर्सन कार्बन मोनोऑक्साइड को इनहेल कर लेता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन कॉम्प्लेक्स फॉर्म करता है। It is more stable than oxygen haemoglobin complex, इसलिए ऑक्सीजन को कैरी करने की पावर उस समय उस कंडीशन पे कम हो जाएगी and due to suffocation the person is finally dead. और वहां से उसको बचाने के लिए हम ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक कॉम्पोजिशन देते हैं, उसको मेडिकल ट्रीटमेंट है ना, कार्बोजन कहते हैं उस मिक्सचर को। तो कुछ कुछ चीज़ें जो इन्फॉर्मेटरी है वो अलग से भी हमें ध्यान रखनी है। तो haemoglobin is the complex of iron, ये बात ध्यान रखना है। अगली बात करते हैं, chlorophyll is the complex of magnesium, is the complex of magnesium, complex of magnesium. Chlorophyll is the complex of magnesium in which, in which oxidation number of magnesium, in which oxidation number of magnesium, oxidation number of magnesium is plus two, जिसमें मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू होता है। तो फिर से देखिए, अब जितने भी प्लांट्स हैं, ठीक, उन सब की लाइफ का फॉर्मेशन कहाँ से आया? Chlorophyll is the compulsory complex. तो chlorophyll is again compulsory complex. और फिर से प्लांट और एनिमल का जो लाइफ है उसका फॉर्मेशन कॉम्प्लेक्स कंपाउंड से मिलकर बना है। तो हम ऐसा एक क्वेश्चन भी आता है कि justify that all the plants and animals are formed by the complexes, because the hemoglobin is the complex of iron and chlorophyll is the complex of magnesium. तो जो बेसिक कंटेंट है लाइफ के वो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स हैं। ओके, मतलब chemistry है ऐसा ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, तो chlorophyll is the complex of magnesium in which oxidation number of magnesium is plus two. अब आगे क्या बात करना है उस पॉइंट पे बात करते हैं। नेक्स्ट, तो <clears throat> क्लोरोफिल जो है मैग्नीशियम का कॉम्प्लेक्स है। अगली बात करते हैं vitamin B twelve. Vitamin B twelve, यहां पे एक इंपॉर्टेंट बात आएगी। विटामिन बी ट्वेल्व, क्या नाम है विटामिन बी ट्वेल्व का? Cyanocobalamin. Cyanocobalamin, vitamin B twelve is the complex of, is the complex of cobalt, is the complex of cobalt, is the complex of cobalt. Vitamin B12 is the complex of cobalt in which, in which oxidation number of cobalt, oxidation number of cobalt, in which oxidation number of cobalt, in which oxidation number of cobalt is plus one, जिसमें कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन होता है। ये ध्यान रखेंगे, normally cobalt plus one oxidation number show नहीं करता है, प्लस टू से plus two, plus four, plus five ऐसे शो करेगा, लेकिन विटामिन बी ट्वेल्व के अंदर कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन होता है। Which disease is caused by the deficiency of vitamin B twelve? It is pernicious anaemia. कौन सा डिसीज होता है? पर्नीसियस एनीमिया, है ना, lacking of RBC in blood cell. तो अगर वो कोबाल्ट की डेफिशिएंसी के कारण होगा तो उसको हम कहते हैं पर्नीसियस एनीमिया। अगर आयरन की डेफिशिएंसी के कारण होता है तो उसको हम कहते हैं hypochromic anaemia. It means lack of iron, hypo means lack, chrome means iron, है ना। हाइपोक्रोमिक एनीमिया कहेंगे जो आयरन की डेफिशिएंसी से होता है। और एक और भी होगा, वो भी बताया था मैंने आपको जब हम लोग विटामिन पढ़ रहे थे, that is sickle cell anaemia, जिसमें आरबीसी अपना नेचुरल जो शेप है वो छोड़ देता है और वो सिकल के जैसा हो जाएगा, मतलब श्रिंक हो जाएगा। और श्रिंक होगा तो उसकी जो ऑक्सीजन कैरी कैरिंग कैपेसिटी है वो कम हो जाएगी और उससे लाइफ स्पैन जो है एक्सपैंड होता है। It is mostly found in African Negroes और वो एक जेनेटिकल डिसऑर्डर है सिकल सेल एनीमिया। ठीक है, तो vitamin B twelve is the complex of cobalt in which oxidation number of cobalt is plus one, ये ध्यान रखेंगे, this is the important point. और बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी क्या करता है? पर्नीसियस एनीमिया। तो बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से कौन सा डिसीज होता है? पर्नीसियस एनीमिया होता है। अगली बात करते हैं, P T N H three whole twice C L two, इस कॉम्प्लेक्स के बारे में भी क्वेश्चन आ चुका है। ठीक, अगर अब ये चूंकि स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है तो दो टाइप में अरेंज हो जाएगा, आपको दिख रहा है सिस और ट्रांस, है ना, that is called cisplatin and transplatin. जब हम लोग ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म पढ़ेंगे वहां पे एक कंपाउंड मिलेगा आपको, है ना। तो इसका जो सिस फॉर्म है, cisplatin, cisplatin is used to make, used to make anti cancer drug, anti cancer drug बहुत इंपॉर्टेंट है, एंटी कैंसर ड्रग। ठीक है, कैंसर प्रतिरोधी औषधि बनाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो cisplatin is use for treatment of cancer, use for treatment of cancer. तो कैंसर को ट्रीट करने के लिए सिस्प्लाटिन को यूज करते हैं। ठीक है, अगला point, ethyl mercuric chloride, organometallic है, इथाइल मर्क्यूरिक क्लोराइड, कार्बन है, मेटल है, इथाइल मर्क्यूरिक क्लोराइड है, नॉट मैग्नीशियम। यहाँ पे ये मिस्टेक किया मैंने तो इसको सुधार लेते हैं। तो ethyl mercuric chloride, H G C L, ethyl mercuric chloride as a fungicide use होता है। Ethyl mercuric chloride as a fungicide. Arsenic organomedicine, arsenic organomedicine, arsenic organomedicine use for the treatment of, use for the, use for the treatment of, treatment of syphilis, use for the treatment of syphilis, सिफिलिस डिसीज के ट्रीटमेंट के लिए यूज होती है ये मेडिसिन। आर्सेनिक ऑर्गेनो मेडिसिन का यूज करते हैं सिफिलिस डिसीज के ट्रीटमेंट के लिए। सिफिलिस जो है वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। Syphilis, syphilis the bacterial infection, bacterial infection, bacterial infection है syphilis. Syphilis is the bacterial infection और <clears throat> spread by, spread by sexual contact. तो सिफिलिस के ट्रीटमेंट के लिए यूज करते हैं आर्सेनिक ऑर्गेनो मेडिसिन। और कैंसर के लिए यूज करते हैं सिस्प्लाटिन, कैंसर के लिए यूज करते हैं सिस्प्लाटिन, ठीक है। Calcium EDTA, calcium EDTA, calcium EDTA का इंजेक्शन, इसका स्ट्रक्चर भी आएगा आगे चल के ईडीटीए का। तो calcium EDTA injection, calcium EDTA injections are used to, are used to treat, used to treat lead poisoning, lead poisoning, lead poisoning, lead poisonous, lead poison को ट्रीट करने के लिए यूज होता है लेड पॉइजन, लेड पॉइजन और लेड पॉइजनिंग को रिमूव करने के लिए कैल्शियम ईडीटीए का इंजेक्शन लगाते हैं। तो कैल्शियम ईडीटीए के इंजेक्शंस को यूज करते हैं लेड पॉइजन को रिमूव करने के लिए। तो this is again important point. तो ये सब कॉम्प्लेक्स से रिलेटेड जो उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं पहले हम उस पर बात कर रहे हैं, ठीक है। और R three A L plus T I C L four, R three A L plus T I C L four, फिर से organometallic, R three A L plus T I C L four, it means trialkyl aluminium and titanium chloride, trialkyl aluminium and titanium chloride का जो मिक्सचर है, इस मिक्सचर को हम कहते हैं Ziegler Natta catalyst. This mixture is called Ziegler Ziegler Natta, Ziegler and Natta catalyst, दोनों अलग अलग साइंटिस्ट थे, ये ध्यान रखेंगे, जिगलर एंड नाटा कैटलिस्ट। और जिगलर और नाटा कैटलिस्ट का यूज क्या होता है? For making polymers during polymerization reaction, during polymerization reaction, polymerization reaction, during polymerization reaction, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पॉलीमर्स बनाने के लिए कॉमनली एच डी पी ई हम बनाते हैं जिगलर नाटा कैटलिस्ट का यूज करके। तो जिगलर नाटा कैटलिस्ट का यूज करते हैं किसके लिए? पॉलीमराइजेशन रिएक्शन के लिए। क्या कॉम्पोजिशन है जिगलर नाटा का? R three A L, it means tri alkyl aluminium and titanium chloride composition is used for the polymerization by Ziegler Natta. और इस डिस्कवरी के लिए जिगलर नाटा को कंबाइंडली नोबेल प्राइज भी मिला था, ठीक है। इसके बाद ट्राइफेनाइल फॉस्फीन और रोडियम क्लोराइड का एक कंपोजिशन, तो P P H three whole thrice, triphenyl phosphine और रोहोडियम क्लोराइड, ये कैटलिस्ट भी मैंने आपको बताया है कहीं ना कहीं, है ना। Triphenyl phosphine and rhodium chloride, triphenyl phosphine and rhodium chloride, triphenyl phosphine and rhodium chloride for hydrogenation, for hydrogenation, hydrogenation मतलब ईन्स और आइंस को एन्स में कन्वर्ट करने के लिए बेसिकली हम यूज करते हैं। ईन्स और आइंस को एन्स में कन्वर्ट करने के लिए इस कंपोजिशन को हम यूज करते हैं। This is called Wilkinson's catalyst. क्या कहते हैं इसको? विल्किंसन्स कैटलिस्ट कहते हैं, Wilkinson's catalyst. Triphenyl phosphine and rhodium chloride composition is called Wilkinson's catalyst और इसका यूज हम हाइड्रोजनेशन रिएक्शन के लिए, मतलब एडिशन ऑफ हाइड्रोजन के लिए करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसके बाद अगले टॉपिक पर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने निकाले जो कि कॉम्प्लेक्स की chemistry से, coordination chemistry से रिलेटेड है। अब बात करेंगे टाइप ऑफ सॉल्ट के बारे में। तो टाइप्स ऑफ सॉल्ट, तो देखो जैसे सोडियम क्लोराइड है, पोटेशियम क्लोराइड है, तो ये सब सिंगल सॉल्ट है, सिंगल सॉल्ट, ओके। और अगर आप इसको वाटर के अंदर डालोगे तो Na plus Cl minus बन जाएगा। These are the single salt जो कि जिनका कॉम्पोजिशन आयोनिक बॉन्डिंग से हुआ है, तो these are the perfectly ionic compound. तो इसके बारे में हमें कुछ बात भी ज़्यादा नहीं करना है, बस ये ध्यान रखना है कि सिंपल सॉल्ट कहा या सिंगल सॉल्ट कहा तो एक सॉल्ट का कॉम्पोजिशन जो है NaCl, KCl, calcium chloride, potassium chloride, magnesium chloride, ये सब सिंपल सॉल्ट के अंदर आते हैं और सभी इस टाइप के जो सॉल्ट हैं वो परफेक्टली आयोनिक कंपाउंड हैं। और सॉल्ट हमेशा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है, salts are always strong electrolyte, उसका सोर्स कुछ भी हो उससे फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। अब बात करेंगे हम Double salt और Complex salt के बारे में। Double salt, तो Double salt जैसा नाम से लग रहा है, दो सॉल्ट का कॉम्बिनेशन, जिसमें दो सॉल्ट का कॉम्बिनेशन होगा उसको हम कहेंगे Double salt. तो देखो पहले एग्जांपल से ही शुरू करते हैं। जैसे मैंने कहा K two S O four, A L two S O four whole thrice dot twenty four water alum, और जितने भी आलम हैं वो सब Double salt का एग्जाम्पल होते हैं। Alums are the double salt. Alum कैसे होते हैं? Double salt होते हैं। और क्या खास बात होती है उसके अंदर? आइसोमॉर्फ होते हैं एलम। आइसोमॉर्फ हिंदी में बोलते हैं सम आकृतिक, तो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर सेम होता है। सेम क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर के कारण इनको हम आइसोमॉर्फ भी कहते हैं। तो आलम से दो इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना है, all the alums are the double salt, सभी फिटकरियां द्विक लवण होती हैं, all the alums are the double salt. एक बात। दूसरी बात क्या ध्यान रखना है, आलम्स जो होते हैं वो आइसोमॉर्फ होते हैं, सेम क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। कैसे जस्टिफाई करेंगे ये भी मैंने आपको बताया। जैसे मैंने लिखा this one is the potash alum, तो K two S O four, A L two S O four whole thrice dot twenty four water. Okay, अगर मुझे क्रोम एलम लिखना है तो K two S O four, C R two S O four whole thrice dot twenty four water, मतलब सेम ट्वेंटी फोर वाटर उसके क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर में आ रहा है। तो ये इस बात को जस्टिफाई करेगा कि क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर सेम है, और जिनका क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर सेम होता है उसको हम एलोमॉर्फ कहते हैं। ठीक है, तो एलम्स Double salt है। अब देखो एक और एग्जांपल लेते हैं, F E S O four N H four whole twice S O four dot six water, hexahydrated ferrous ammonium sulphate, hexahydrated ferrous ammonium sulphate क्या कहते हैं इसको? Mohr salt, Mohr salt. It is also a combination of double salt. तो जिसमें दो डिफरेंट डिफरेंट मेटल के कॉम्बिनेशन से बने हुए कंपाउंड्स हैं उसको हम कहेंगे Double salt. अब क्या खास, क्या क्या खास बातें हैं Double salt के अंदर, उसके बारे में बात करते हैं। तो double salts are ionic compound, double salts are ionic compound. Ionic compound होते हैं, मतलब इसमें कौन सी बॉन्डिंग होगी, आयोनिक बॉन्ड्स होंगे। तो it is made up of ionic bond. दूसरी खास बात क्या होती है Double salt में, जब तक ये सॉलिड स्टेट में है, जैसे आलम जब तक आपके हाथ पे, आपने हाथ में लेकर रखा है, जब तक वो सॉलिड स्टेट में है तब तक तो वो एज अ आलम आइडेंटिफाई है, लेकिन जैसे ही आप उसको पानी में घोलेंगे तो पोटेशियम अलग, एल्यूमिनियम अलग, सल्फेट अलग, मतलब सभी कंटेंट डिसोसिएट होकर के अलग-अलग आयंस में चले जाएँगे और उसमें आप सभी का अलग-अलग टेस्ट भी कर सकते हैं। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, retain the identity in solid state but loses the identity in aqueous solution. मतलब जो ठोस अवस्था में स्थायी है लेकिन जलीय विलयन में क्या होता है, विघटित हो जाता है, उसके सभी घटक अलग-अलग हो जाते हैं एक्वस सॉल्यूशन के अंदर। तो ऐसे सॉल्ट को हम Double salt कहते हैं। तो Double salt की क्या प्रॉपर्टी हो गई, exist only in solid state. तो double salts are ionic compound, exist only in solid state, only in solid state. Solid state में एग्जिस्टेबल रहते हैं, मतलब अपनी आइडेंटिटी को मेंटेन रखते हैं। Exist in solid state but loses the identity, loses the identity in aqueous solution, loses the identity in aqueous solution, loses the identity in aqueous solution because, because dissociate into the ions, because dissociate into the ions, dissociate into the ions, और ये सॉल्यूशन में आयंस में डिसोसिएट हो जाते हैं, मतलब सभी कंटेंट, सभी कंपोनेंट अलग-अलग हो जाएँगे। तो double salts are ionic compound, exist in solid state but loses the identity in aqueous solution because it is dissociated into the ions. तो ये एक इंपॉर्टेंट बात और हो गई Double salt से रिलेटेड कि ये सॉलिड स्टेट में एग्जिस्टेबल होते हैं, लेकिन एक्वस सॉल्यूशन में अपनी आइडेंटिटी को लॉस कर देते हैं। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना है। The properties of double salt, the property of double salt, property of double salt, double salt की जो प्रॉपर्टी है उसके कंटेंट जो थे उसकी प्रॉपर्टी के सिमिलर ही रहेगा, क्योंकि सब आयंस के फॉर्म में अलग-अलग जा रहे हैं। तो property of double salt are same, property of double salt are same, property of double salts are same as those of its constituent, as those of its, those of its constituents. जिन घटकों से बनकर मिलकर बना है उनके घटकों के जैसे ही गुण होंगे इसके। तो the property of a double salt are same as those of its constituents. Okay, तो एक double salt की प्रॉपर्टी अपने कॉन्स्टिट्यूएंट के प्रॉपर्टी के जैसी होती है। एक double salt की प्रॉपर्टी अपने कॉन्स्टिट्यूएंट के प्रॉपर्टी के जैसी होगी, ये एक इंपॉर्टेंट बात है, ये ध्यान रखेंगे। ठीक है, और double salt के अंदर जब आप इसको एक्वस सॉल्यूशन में डालेंगे तो इसके सभी कंटेंट जो है, जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो अलग-अलग हो जाएँगे और उनको हम अलग-अलग आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगले पॉइंट पे। तो अब बात करेंगे Complex salt के बारे में। तो about Complex salt, what is the Complex salt? तो Complex salt क्या होते हैं उसकी बात करें। तो Complex salt में पहली बात क्या ध्यान रखना है हमको, जैसे मैंने कहा K four F E C N whole six, तो K four F E C N whole six, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो कौन सा बॉन्डिंग है, आयोनिक बॉन्ड है, चार्ज आ रहा है तो आयोनिक बॉन्ड है। सी और एन के बीच में अगर आप देखोगे तो कौन सा बॉन्डिंग है, कोवेलेंट बॉन्डिंग है। और मेटल और लिगेंड के बीच, this cyanide is called ligand, है ना, इस साइनाइड को हम क्या कहते हैं, लिगेंड कहते हैं। तो क्या करेगा लिगेंड, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करके मेटल के साथ जुड़ेगा। तो मेटल और लिगेंड के बीच में कौन सा बॉन्ड है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। It means all the three type of bonds, it means ionic, covalent and coordinate. Ionic, covalent and coordinate bonds are present in a Complex salt. किसी भी Complex salt में क्या होगा, Covalent, ionic, covalent and coordinate, ionic, covalent and coordinate. पहली बात, ionic, covalent and coordinate, coordinate. All the three type of bonds, all the three types of bonds are present, all the three type of bonds are present. Okay, तो किसी Complex salt के अंदर आयोनिक, कोवेलेंट और कोऑर्डिनेट तीनों टाइप के बॉन्ड होंगे। अब अगर मान लो इसको हम एक्वस सॉल्यूशन में डालते हैं तो जो इसका एक्वस सॉल्यूशन में डालेंगे तो क्या होगा, जो पोटेशियम आयन है वो तो अलग हो जाएगा, ठीक, लेकिन F E C N whole six अलग नहीं होने वाला है। तो ये अपनी आइडेंटिटी को सॉलिड स्टेट में भी मेंटेन रखते हैं और एक्वस सॉल्यूशन में भी मेंटेन रख पाएगा, ठीक है। तो क्या ध्यान रखेंगे, Complex salt क्या होंगे? पहली बात तो हमने की ionic, covalent and coordinate, all the three type of bonds are present here. तीनों टाइप के बॉन्ड प्रेजेंट रहते हैं किसी भी Complex compound के अंदर, ठीक। ये जनरल चीजें हैं, ये ध्यान रखना है। कई बार ऐसा होगा कि आयोनिक नहीं भी हो सकता है, जैसे कुछ कॉम्प्लेक्सेस ऐसे रहेंगे जहां पे आयोनिक बॉन्डिंग नहीं रहेगी, जहां पे न्यूट्रल लिगेंड पार्टिसिपेट कर रहा है sometime, okay, but there is ionic, covalent and coordinate bonds are present. अगली बात क्या ध्यान रखना है, exist in, exist in solid state, solid state as well as in aqueous solution. Solid state में भी एग्जिस्टेबल रहते हैं और एक्वस सॉल्यूशन में भी एग्जिस्टेबल रहते हैं। तो exist in solid state as well as in aqueous solution. तो ठोस अवस्था और जलीय विलयन दोनों में अपना अस्तित्व बनाए रखते हैं। तो आयोनिक कॉम्प्लेक्स में आयोनिक, कोवेलेंट और कोऑर्डिनेट तीनों टाइप की बॉन्डिंग होगी और ये सॉलिड स्टेट में भी एग्जिस्टेबल होते हैं और एक्वस सॉल्यूशन में भी अपना एग्जिस्टेंस मेंटेन रखते हैं, ठीक है। The properties of a complex compound, the properties of a complex compound, the property of a complex compound differ from, differ from its constituents, इसकी प्रॉपर्टीज अपने कॉन्स्टिट्यूएंट की प्रॉपर्टीज से डिफर करती है। The property of a complex compound is differ from property of its constituent. ठीक है, तो इसकी प्रॉपर्टी अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स की प्रॉपर्टी से डिफरेंट होती है, जबकि double salt के अंदर जो प्रॉपर्टी है वो कॉन्स्टिट्यूएंट की प्रॉपर्टी के एज सेम एज होगी। ठीक है, तो it is about some important points related with the complex compound and double salt and complex salt. अब बात करते हैं अगले वाले पोर्शन पे। तो अगला जो सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन आ रहा है जिसके बारे में हम लोग बार-बार बात कर रहे हैं वो है Ligands. तो Ligands क्या होता है? इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर, सिंपली हम कह सकते हैं electron pair donors. Electron pair donor वो समूह जो इलेक्ट्रॉन युग्म दान करते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर। और अगर पेयर डोनेट करेंगे तो हमेशा क्या बनाएंगे? कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे। जब पेयर ट्रांसफर होता है तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड को हम डेटिव बॉन्ड भी कहते हैं, सेमी पोलर बॉन्ड भी कहते हैं। Coordinate bond is also called semi polar bond और डेटिव बॉन्ड। तो ये बात भी ध्यान रखना है। तो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर्स और the species और the species which forms or the species which forms coordinate bond, which forms coordinate bond with central metal atom or ion, central metal atom और ion, वो समूह जो केंद्रीय धातु परमाणु अथवा आयन के साथ उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं। और the species which forms, which forms coordinate bond with central metal atom और आयन, तो वो ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते हैं या सेंट्रल एटम के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं उनको हम कहते हैं Ligands. It is known as ligands. तो ये हुआ लिगेंड का डेफिनेशन, है ना। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ लिगेंड के बारे में, इसकी भी हमें जरूरत पड़ेगी। ठीक है, तो टाइप्स ऑफ लिगेंड, लिगेंड कितने टाइप के होते हैं on the basics of transfer of electron pair. इसका क्लासिफिकेशन हम किस बेस पे करते हैं? इलेक्ट्रॉन पेयर के ट्रांसफर करने पर। कितने इलेक्ट्रॉन पेयर कौन सा लिगेंड ट्रांसफर करेगा उसके बेस पर हम इस बारे में बात करते हैं। How many pair is transfer by the a group. कोई भी ग्रुप कितने इलेक्ट्रॉन पेयर ट्रांसफर करेगा उसके बेस पर हम देखते हैं, और इसको हमको याद भी करना है क्योंकि आगे जब हम नेमिंग वगैरह करेंगे तो वहाँ पर इन लिगेंड्स के नामों की हमें ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो पहले तो हम लोग क्लासिफिकेशन पर बात कर लेते हैं। मोनोडेंटेट, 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 ठीक है, हिंदी में इसको कहते हैं एक दंतुर, एक दंतुर सिंपली समझ सकते हैं, जिसका एक दांत होगा वो मोनोडेंटेट, मतलब जो एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा वो मोनोडेंटेट लीगेंड होगा। ठीक है, तो मोनोडेंटेट लीगेंड क्या होते हैं? डोनेट वन इलेक्ट्रॉन पेयर। किसको डोनेट करेंगे? सेंट्रल मेटल एटम या आयन को डोनेट करेंगे। और ये भी मे बी चार्ज और न्यूट्रल हो सकते हैं, चार्ज भी हो सकते हैं और न्यूट्रल भी हो सकते हैं। तो सिंपली मोनोडेंटेट लिगेंड को हम क्या कहेंगे? डोनेट वन इलेक्ट्रॉन पेयर। जो एक इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते हैं उसको हम कहेंगे monodentate ligand, monodentate ligand. Okay, तो all the species which donate one electron pair is called monodentate ligand. जो स्पीसीज एक इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगी उसको हम कहेंगे मोनोडेंटेट लीगेंड। कुछ एग्जांपल्स आपके लिए लिख रहा हूं मैं। तो this is the class of monodentate ligand. जैसे वाटर मोनोडेंटेट लीगेंड है, अमोनिया और पायरिडीन, ये सब न्यूट्रल मोनोडेंटेट के एग्जाम्पल हैं, इसके पास चार्ज नहीं है। लेकिन F minus, C L minus, B R minus, I minus, ये सब कैसे हैं? These are, these are negative charge monodentate ligand. तो may be charged or neutral, the species which transfer one electron pair is called monodentate ligand, उसको हम कहेंगे मोनोडेंटेट लिगेंड। अब बात करते हैं बाइडेंटेट की। बाइडेंटेट डेफिनेशन अब आपको पता है, डोनेट टू इलेक्ट्रॉन पेयर, जो दो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते हैं उनको हम कहेंगे बाइडेंटेट लिगेंड। मेरे साथ साथ आपको इनको ध्यान रखते हुए चलना है, इनके नामों की हमें जरूरत, इनका, इनका हमको काम पड़ने वाला है। बाइडेंटेट लिगेंड, जैसे मैंने कहा oxalate, C O O negative, C O O negative, तो ऑक्सालेट कॉमनली इसको हम ओ एक्स से लिखते हैं। तो किसी कॉम्प्लेक्स में अगर ओ एक्स लिखा होगा तो आप ये, आपको ये समझना है कि ये ऑक्सालेट लिखा हुआ है। ऑक्सालेट ऑक्सालेट, ऑक्सालेटो कहते हैं इसको। जब हम इसके सफिक्स के बेस पर प्रोनाउंस करेंगे तो क्या कहेंगे, ऑक्सालेटो। ये चीज भी सीखना है। Ethylene diamine, ethylene diamine, in short form it is expressed as EN, ethylene diamine. There is two nitrogen and both having a lone pair electron, so it is a bidentate ligand. ये bidentate ligand का example है, ठीक है। It is also example of bidentate ligand. NH2 CH2 COO negative, glycinate, G L Y, glycinate, and it is pronounced as glycinato, glycinato. It is again a bidentate ligand. So glycinato is a bidentate ligand, ठीक है, ग्लाइसिनेटो। उसके बाद अगला बाइडेंटेट जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे, तो बाइडेंटेट का अगला एग्जाम्पल है सी एच थ्री। मैंने आपसे कहा कि Ligands को ध्यान से देखते हुए चलना है, इनकी हमें आगे चलकर जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। तो सी एच थ्री और ये सी के साथ double bond, double bond C, C के बीच में नहीं आएगा, डबल बॉन्ड आएगा सी और एन के बीच में। तो यहाँ पे छोटी सी मिस्टेक हो रही है, इसको कट कर देते हैं। तो ये सी और ये C, single bond C, double bond N, double bond N, और इसके साथ साथ O नेगेटिव और ये OH। तो ग्लाइसिनेटो तक पढ़ लिया था हम लोगों ने। ग्लाइसिनेटो के बाद इसको कहते हैं डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सीमेटो, शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं D M G, dimethyl methyl glyoximato, glyoximato, dimethyl glyoximato, ठीक है। तो this is again a bidentate ligand, it is a class of bidentate ligand, दो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है ये, ठीक है। तो डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सीमेटो। उसके बाद बात करते हैं ट्राइडेंटेट की। तो definition is clear now, what is the meaning of tridentate.
Which donate 3 electron pair, जो तीन इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा। डाईइथाइलिन ट्रायामाइन इसका एग्जांपल हो सकता है, diethylene triamine, diethylene triamine NH, तो एन हो गया डाईइथाइलिन ट्राइअमाइन एनएच। उसके बाद डाईइथाइलिन, दो इथाइलिन होगा ना, दो इथाइलिन और ट्राइअमाइन, तो एनएच यहाँ पे ले लेते हैं, तो ये हो गया diethylene triamine. Diethylene triamine is a tridentate ligand. Diethylene triamine और ट्राइपायरिडिल जोड़ सकते हैं आप, पायरिडिन को तो आप आराम से जोड़ सकते हैं तीन के साथ, डाईपायरिडिन भी होता है, ट्राईपायरिडिन भी होता है। तो जहां पर कुल मिलाकर ये ध्यान रखना है जिसके अंदर तीन डोनर पेयर आएंगे वो ट्राइडेंटेड लीगेंड का एग्जाम्पल होगा। It is tridentate ligand. अब अगर टेट्राडेंटेड कहेंगे तो जो चार इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा वो टेट्राडेंटेड, जो पांच डोनेट करेगा वो पेंटाडेंटेड, और जो छह डोनेट करेगा वो हेक्साडेंटेड। तो एक हेक्साडेंटेड लिगेंड की बात भी कर लेते हैं, हेक्साडेंटेड, पॉलीडेंटेड भी कहते हैं इसको, hexadentate. Example is E D T A, ethylene diamine tetraacetate, ethylene diamine tetraacetate, ethylene diamine tetraacetate E D T A, जो कि एक हेक्साडेंटेड लिगेंड का एग्जाम्पल है। It is an example of hexadentate ligand. कैसे है हेक्साडेंटेड? देखो यहाँ पे एसीटेट के पास दो और यहाँ पे नाइट्रोजन, इथाइलिन डायअमाइन टेट्राएसीटेट, तो ये एक हेक्साडेंटेड लिगेंड का एग्जाम्पल है। चार इसके पास नेगेटिव चार्ज है और दो इसके पास नाइट्रोजन है। तो this is an example of hexadentate ligand. और अगले लेक्चर में हम लोग इसको रिवाइज करते हुए कुछ और लिगेंड्स के बारे में बात करेंगे, छोटे-छोटे और कुछ पॉइंट्स हैं उन पे बात करेंगे, और उसके बाद फिर नेमिंग ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड पर चर्चा करेंगे, ठीक है। लेकिन ये सब प्राइमरी चीज़ें हैं, इनको बहुत अच्छे से ध्यान रखते हुए आगे चलना है।